नमस्कार kisan दोस्तों, तो आज हम आए हैं porbandar के खाम्बोदर तालुका में और ये खाम्बोदर एरिया है। आप इसके यहाँ पर चने की खेती आप देख रहे हैं। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए, चने में बुआई का एक बहुत बड़ा रोल है कि आप समय पर बुआई कर दीजिए तो आपकी खेती वैसे भी अच्छी देखने को मिलेगी। अभी यहाँ पर आप यकीन मानिए कि दस क्विंटल प्रति बीघा सोयाबीन इस खेत से निकाला गया और इतनी बेहतरीन तरीके से खेती होती है। उसके पीछे का कुछ कारण भी आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ की जो मिट्टी है ना, इसमें ये गोबर का खाद वगैरह सब कुछ इस्तेमाल करते हैं, एक ये वजह है। दूसरा, समय पे बुआई करते हैं और पूरी की पूरी जो उसके रख रखाव इतना बढ़िया होता है कि यहाँ पे अधिक उत्पादन हमें देखने को मिलता है। अब ये चने की जैसे तीन नंबर वेराइटी है, यहाँ की गुजरात की काफ़ी पॉपुलर वेराइटी में से एक है। इन्होंने बीस इंच की जो दूरी रखी हुई है, आमतौर पर एमपी राजस्थान के इलाकों में नौ से बारह इंच ज़्यादातर देखने को मिलता है, लेकिन ये क्या है, बीस इंच की दूरी रखते हैं, जिससे क्या है, बीच में आप देख सकते हैं अभी अभी ट्रैक्टर चलाया गया है, जिससे इसके अंदर कोई भी किसी भी प्रकार का खरपतवार पैदा ना हो, तो वो चलाना आसान हो जाता है। बीस इंच की लाइन है और साथ में पौधे से पौधे की दूरी देखेंगे आप तो लगभग अंगुल में देखें अपन तो आठ अंगुल जितनी दूरी, आठ और छः अंगुल की जितनी दूरी ये रखते हैं। इसके बाद इसमें है ना, जो बुआई के समय खाद डालने की बात आती है तो एन पी के का यूज करते हैं बारह बत्तीस सोलह। उससे क्या होता है, बारह बत्तीस सोलह जैसे ही डालेंगे ना तो खाद इसको बहुत अच्छा न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करेगा। साथ में आप सल्फर डाल सकते हैं। दूसरा, जिनके यहाँ पोख्ता वगैरह की समस्या आती है वो ट्राइकोडर्मा डाल, तो यहाँ पर भी ट्राइकोडर्मा डाला गया है, जिससे कि आपको उबरा रोग जो देखने को ना मिले, उफ्ता से रिलेटेड कोई समस्या ना मिले। बारह बत्तीस सोलह पूरा एक कंप्लीट न्यूट्रिएंट है, वो कंप्लीट कर देता है। बीघा में बीस किलो तक उसे डालता हूँ। फिर ये पच्चीस दिन के बाद क्या करते हैं, इसमें है ना न्यूट्री बिल्ट वगैरह और डालते हैं, जो कि माइक्रो न्यूट्रिएंट जो भी हैं, आयरन, सल्फर और भी जिंक, उन सब की कमी पूरी कर देता है। जैसे कि अभी एक रिपोर्ट में आया है कि एमपी का जो एरिया है वो सबसे डेफिशिएंट है, वहाँ पे सल्फर की कमी बहुत ज़्यादा है मिट्टी में, जिंक की कमी बहुत ज़्यादा है। इंडिया की अलग अलग लोकेशन है जहाँ पे अलग अलग चीज़ों की कमी होती है। तो सल्फ़र और जिंक ऐसी चीज़ें हैं कि जो कम होती हैं तो प्रोडक्शन अपने आप कम कर देती हैं। आप भले कितना ही नाइट्रोजन फास्फोरस डालो, डीएपी डालो, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन अगर आप जिंक और अदर चीज़ें कम होंगी तो भी आपका प्रोडक्शन गिरेगा। वो उसका भी यूज कीजिए। पच्चीस दिन पे वो डालते हैं, जिस उससे क्या होता है, आप एक चीज़ देखेंगे, कैमरा यहाँ पे कि जैसे अगर है ना इसे माइक्रो न्यूट्रिएंट मिलता है। तो पंद्रह दिन के बाद अब जैसे पच्चीस दिन की अवस्था आएगी तो यहाँ पर इसमें है ना ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचेस शुरू हो जाएंगी, ज़्यादा से ज़्यादा शाखाएँ शुरू हो जाएंगी, माइक्रो न्यूट्रिएंट जैसे मिलेगा तो उससे पौधा क्या है, फैलेगा। आप अभी इतना गैप देख रहे हैं, ये है ना पचास और पचपन दिन पे ये पूरा गैप कवर कर लेगा। ये बीस इंच का गैप है, ये दोनों तरफ ये कवर करने की क्षमता रखेगा, जैसे इसे बेहतरीन न्यूट्रिएंट मिलता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो ये खेती में आप आपको लग रहा होगा कि काफ़ी गैप है, ये चीज़ें हैं, लेकिन अगर सही से अपन इसमें डीएपी और खाद डालें तो ये पूरा गैप भी कवर करेगा। और साथ में आप ये यकीन मानिए, यही फसल, ये जो तीन नंबर बहुत रेगुलर और कॉमन वैरायटी है गुजरात की, ये बीघा में छः से आठ क्विंटल का प्रोडक्शन देगी, जैसा कि अनुमान लगाया जाता है, क्योंकि इनके कार्य करने का तरीका पद्धति इतनी बढ़िया है कि ये पूरा फैलाव लेगी। तो वे दूसरी बात क्या है, इसका चूज़ करने का रीज़न भी यही है, अभी इसमें सोयाबीन की फसल ली गई है और वो भी काफ़ी हैवी न्यूट्रिएंट यूज किया है, तो इन्होंने रिप्लेस किया है उसे चने के साथ, जिससे क्या है खेत में भी ठीक है, जो चना है वो टैप रूट आती हैं, उसमें जड़ें फैलती हैं, तो उसमें ठीक है एयरेशन बना रहे, जिससे आगे की जो फसल हो वो फिर से आप एक हैवी फसल लेने के लिए तैयार खेत हो जाए। तो यही सब कार्य हैं, आप भी कर सकते हैं अपने आप है, बस जिस तरीके से रख रखाव किया जाता है खेत का वो बनाए रखें। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।